आज हम पढ़ेंगे नीट के कुछ बायो के इंपॉर्टेंट कुस्टिन पहला कुस्टिन है हीमोफीलिया इज आप्शन ए डिफिजियनसी डिसॉडर वाई लिंक्ड डिसॉडर एक्स लिंक्ड डिसॉडर आटोसोमल डिसॉडर तो इसका right answer हो जाएगा option number C हमारा option number C क्या हो जाएगा एक्स लिंक्ड डिसॉडर ठीक है, तो हीमोफीलिया हमारा क्या है उसके बादमे question नमबर दूसरे की आज चलते है which of these is a dominant factor इन में से dominant factor कौन सा है option A, RH factor option B, हीमोफीलिया option C एल्पिनिज्म और ओप्सन डिये है कलर ब्लाइडनेश तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आरेच फैक्टर तो आरेच फैक्टर क्या है? एक डॉमिनेंट फैक्टर है ठीक है? क्वेस्टन नमबर थार्ड है अनॉर्मल वूमेन इसका राइट आंसर हो जाएगा फिप्टी परसेंट कलर ब्लाइड ठीक है? क्वेस्टन नमबर फूर दिया गए Which of the following conditions is needed Is called मॉनोसोमिक्स ओप्शन ए दिया गए 2N plus 1 ओप्शन बी दिया गए 2N plus 2 ओप्शन C दिया गए 2N minus 1 और अप्शन दिया गए N plus 1 इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा option number C 2N minus curve 1 ठीक है